जय हिंद। बच्चों, कई बार ना मुझसे आके आ, बच्चे सवाल पूछते हैं कि सर मुझे ना चीज़ें याद नहीं रहती हैं, मैं चीज़ें भूल जाता हूँ, या ये तो इतना बड़ा चैप्टर है, या इसमें इतने सारे फॉर्मूले हैं, इनको कैसे किस तरीके से याद रखूँ मैं। या फिर जब आपने भी ये एक्सपीरियंस किया होगा, जब आपके आ, जो टीचर है उन्होंने जब आपसे कोई क्वेश्चन पूछा है पुराने चैप्टर से, जो दो तीन दिन दो तीन चैप्टर पुराना है, या कई बार तो ऐसा होता है कि <coughs> दस दिन पहले वाली चीज़ भी हमें याद नहीं रहती है कि दस दिन पहले, आठ दिन पहले क्या सर ने पढ़ाया है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या कर सकते हैं आप? तो इसके लिए मैंने आ, आ, एक चीज़ निकाली है, वो है hanuman chalisa concept. तो हनुमान जी तो वैसे भी बल और बुद्धि के देवता होते हैं, तो उन्हें प्रणाम करते हुए मैं ये आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आप चीज़ें रिवाइज कर सकते हो। मैंने ये देखा कि आ, आप जितने भी लोग हैं जिन्हें hanuman chalisa याद है, आप उनसे पूछिएगा, उसमें से किसी ने भी hanuman chalisa को याद नहीं किया है बैठ के कि एक दिन बैठ के hanuman chalisa को पूरा रटा हो। अब वो hanuman chalisa उन्हें खुद याद हो गई। मैं तो यहाँ hanuman chalisa की बात करता हूँ, उन्हें बहुत सारी चीज़ें और बड़ी बड़ी चीज़ें भी याद हैं। कई ऐसे लोग हैं, जैसे मैंने अपने ग्रैंडफादर को देखा है, उन्हें पूरी रामायण याद थी। तो ये सब कैसे होता है, ये एक्चुअली जब आप उनसे बात करोगे तो आप पाओगे कि उन्होंने आ, वो एक फिक्स इंटरवल के बाद उसको रिवाइज करते हैं। अगर आपको किसी भी चीज़ को लंबे समय तक याद रखना है तो रिवीजन उसमें मेन चीज़ होता है। अगर आप चीज़ों को रिवाइज करोगे तो वो आपको लंबे समय तक याद रहेंगी। तो अगर आप चीज़ों को याद रखना चाहते हो तो hanuman chalisa concept कैसे अप्लाई करना है वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। अब इसमें क्या करना है आपको कि जैसे hanuman chalisa को या तो पर डे पढ़ा जाता है या फिर आप मंगलवार को मान लो कि जैसे जैसे मैं हूँ, मैं एवरी ट्यूसडे, और आज ट्यूसडे है तो मैं एवरी ट्यूसडे hanuman chalisa पढ़ता हूँ और मुझे hanuman chalisa याद है पूरी। ये मैंने याद नहीं की, मुझे धीरे धीरे याद हो गई। तो अब आपको पढ़ाई में क्या करना है, पढ़ाई में भी आपको इसी कॉन्सेप्ट को लगाना है कि जो भी आपके टीचर ने पढ़ाया आप वो जाके पढ़ लो, ठीक है। वो इसीलिए ताकि आपको चीज़ें याद रहें, आपकी मेमोरी, आपको रटना नहीं है, आपकी मेमोरी शार्प होगी, आपको चीज़ें पता होंगी, आप फटाफट से रिकॉल कर पाओगे ऐसे करके, और तुरंत क्वेश्चन में अप्लाई करोगे और देखते देखते एक दिन आपका सब्जेक्ट, आपका जो प्रिपरेशन है वो इतना स्ट्रांग हो जाएगा, इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि आप सोच नहीं सकते। और जिस चीज़ में हनुमान जी का नाम लग गया वो तो स्वतः ही स्ट्रांग हो जाती है, उसके बारे में तो कहना ही क्या है, ठीक है। तो आप जैसे आपको, आपने कोई एक चैप्टर पढ़ा, एक एग्जाम्पल के लिए मैं मान लेता हूँ एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपने पढ़ा है आज, तो आप क्या करो घर पे जाके, जैसे आज आपकी क्लास हो गई तो या तो क्लास के बाद जाके उसको रिवाइज कर लो, जो आपके सर ने पढ़ाया सिर्फ वही आप कॉपी में पढ़ाया, सर ने पहले ये पढ़ाया, ये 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 ऐसे करके ये पढ़ लो, ठीक है ना। या फिर कल आप इस कोचिंग आने से पहले उसको पढ़ के आ जाओ एक बार, ठीक है ना। ये आप एक्स्ट्रा ऐड करो, उसके बाद आप क्वेश्चन लगाने, क्वेश्चन लगाओ, आपका थर्टी क्वेश्चन का होमवर्क है वो लगाओ आप। लेकिन भाई अगर आप देखो, अगर आपकी एक या डेढ़ घंटे की क्लास थी तो उस क्लास को अगर आप क्लास में एकदम कंसंट्रेशन के साथ बैठे थे, आपका पूरा ध्यान पढ़ने पे था, ठीक है ना। तो आपको उस डेढ़ घंटे की क्लास को रिवाइज करने में कितना समय लगेगा? बीस से तीस मिनट लगेंगे मुश्किल से। ट्वेंटी टू थर्टी मिनट में आप पूरा रिवाइज कर लोगे, वो भी बड़े आराम से रिवाइज करोगे एक ही चीज़ पढ़ के, ठीक है ना। समझ पा रहे हो इस बात को? आप ट्राई करके देखिएगा। पहले तो आप क्लास में आप कंसंट्रेशन के साथ बैठिएगा, क्लास में बैठना, जो आपके सर जो बात बोले उनको सुनना, जो आपको लगे कि ये तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है उसको लिखना। एक्चुअली जो भी सर बोले पढ़ाई से रिलेटेड वो सब लिखते हुए जाइएगा कि इसको करने का ट्रिक ये होता है, इसको करने के आ, ये ये इसको करने की ट्रिक है, ये ऐसे करते हैं, ये ऐसे करते हैं, वो सारे पॉइंट लिखते जाइएगा जो जो उन्होंने बोला मैथ्स से रिलेटेड या फिजिक्स केमिस्ट्री से रिलेटेड, ठीक है। फिर आप उसको रिवाइज कर लो। अब होता क्या है कि अब आपने एक बार रिवाइज कर लिया, उसके बाद फिर से आप आठ दिन के अंदर उसको रिवाइज कर लो, जो आपने पढ़ा है आज, जो आपने पढ़ा है रिवाइज किया है उसको आठ दिन के अंदर फिर से रिवाइज कर लो। आप फिर से उसको रिवाइज करोगे तो अगर आपको आज आधा घंटा लगा है तो आठ दिन के अंदर आप फिर से रिवाइज करोगे तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ना उसमें फिर पंद्रह से बीस मिनट ही लगेंगे सिर्फ उतने को रिवाइज करने में, ठीक है ना। फिर आप उसको एक महीने के अंदर अंदर रिवाइज कर लो दोबारा से, समझ रहे हो। अगर आप डेली पढ़ सकते हो फटाफट फटाफट तो उससे बेस्ट तो कुछ है नहीं, फिर तो आपका इतना तगड़ा लेवल हो जाएगा, बात नहीं कर सकते। लेकिन एक समय के बाद क्या होता है, सब्जेक्ट बढ़ते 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 बहुत बड़ा हो जाता है। पहले एक चैप्टर होता है, फिर दस चैप्टर होते हैं। लेकिन भाई उसमें यह भी तो चीज़ हो जाती है कि आप एक चैप्टर को अगर पढ़ते पढ़ते जा रहे हो तो दस दिन के बाद तो आपको इतना भी पता है कि अगर आप आंखें बंद करके आंखें बंद करके अगर ये बोलोगे कि ये वाला क्वेश्चन तो मुझे पता है कहाँ लिखा हुआ है, लेफ्ट साइड पे या राइट साइड पे, इतना तक मेमोरी में रह जाता है। समझ रहे हो बात को आप? ये पावर है हमारे ब्रेन की। आपको ना ऊपर वाले ने, आपको ऊपर वाले ने ये जो हिस्सा दिया है ना, ये ये हिस्सा दिया है, ये इतना पावरफुल है, आप इसका यूज क्यों नहीं कर रहे हो? आप क्यों डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो इधर उधर इन सब चीज़ों में? तो आप इस hanuman chalisa concept को लगाओ। hanuman chalisa का जो concept का जो इसेंस है वो यही है कि आपको एक फिक्स इंटरवल के बाद उन चीज़ों को रिवाइज करना है और देखते देखते आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। जैसे कि मान लीजिए ट्रिग्नोमेट्री के चालीस फॉर्मूले आपको याद नहीं हो रहे हैं, आप अपने रूम में इस तरीके से एक पेज पे लिख के लगा लो, आप उन्हें याद मत करो, आप डेली पढ़ के आ जाओ। अच्छा कॉस टू थीटा क्या होता है, two cos square theta minus one होता है, कॉस टू थीटा क्या होता है, one minus two sine square theta होता है, इस तरीके से one minus tan square theta by one plus tan square theta होता है। ऐसे पढ़ लो आप, रटो नहीं, आप सिर्फ एक बार ऐसे रीडिंग करके लगाते आओ। आप दस दिन रीडिंग कराओगे, दस बार रीडिंग करोगे, आपको ना आ, सोते हुए भी याद हो जाएंगी चीज़ें फटाफट से इस तरीके से। और फिर आप ऐसे लगाओगे ना क्वेश्चंस में इन सब चीज़ों को, आप अगर जो भी आप टीचर से पढ़ रहे हो, अगर आप उनके क्लास नोट्स को ही फॉलो कर लेते हो ढंग से, सिर्फ वही आपको याद रहते हैं, तो भी आपका सेवेंटी परसेंट तो ऐसे ही हो जाता है। आप मतलब वहां से इस लायक हो जाते हो उसी कॉपी से कि आप हंड्रेड परसेंट स्कोर करते हो। सिर्फ आपको एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी होती है। तो जो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करता है, जितनी चीज़ें उसको याद रहती हैं, जितनी मेमोरी उसकी शार्प होती है, उतने ही अच्छे उसके रिजल्ट आते हैं। और एक चीज़ और मैं बोलना चाहता हूँ यार, देखो आप लोग ना स्टूडेंट हो, ठीक है, अब मैंने नाम हनुमान जी का ले ही दिया है, hanuman chalisa concept को ले ही आ गया हूँ, तो ठीक है, आप हनुमान जी से प्रार्थना करिएगा कि आपको वो बल और बुद्धि दोनों प्रदान करें, ठीक है, और हो सके तो hanuman chalisa भी पढ़िए, ठीक है, उससे एक अलग तरह की एनर्जी मिलती है, जिस चीज़ को आ, मतलब ये मैंने फील किया है। अब मैं, मैं आपको एक्सप्लेन कैसे करूँ उस चीज़ को, क्योंकि मैं कोई बाबा संत या साधु नहीं हूँ, लेकिन मुझे पता है कि द पावर ऑफ क्या है इसकी। तो खैर वो अलग टॉपिक हो जाएगा, वो आपकी चॉइस है, वो उसे हटा देते हैं, ठीक है। लेकिन आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक स्टूडेंट हैं, आप इस समय को बर्बाद ना करें। मैंने कई बार देखा है बच्चों को, आप कितना समझा लो, कितने भी बातें कर लो, वो डिस्ट्रैक्ट होते रहते हैं। वो किसी अपने, खासकर जो सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है वो तो यही है, किसी भी अपने खास मित्र से, महिला मित्र है या जो भी आपका पुरुष मित्र है, पुरुष मतलब जो भी लड़का या लड़की आपस में मित्र हैं, उससे वो तीन तीन चार चार घंटे बातें करते रहते हैं। भाई इस समय को आप बर्बाद ना करो, ये इतना इतना इंपॉर्टेंट टाइम है ना आपका, आप सोच नहीं सकते। मैं आपसे ये नहीं बोल रहा कि आप अपनी दोस्ती तोड़ दो, मैं बस आपसे ये बोल रहा हूँ कि आप ये पहचानो कि आपको आज करना क्या है, आपके लिए सबसे ज़रूरी क्या है, आप ये तो पहचानो। आप डिस्ट्रैक्शन होता है, सबको होता है, आपको होता है, मुझे भी होता है, मैं भी किसी चीज़ से डिस्ट्रैक्ट होता हूँ, आप भी किसी चीज़ से डिस्ट्रैक्ट होते हो, लेकिन हमें ये अपने माइंड को इसको ये बताना है कि भाई नहीं नहीं, ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है। आपके लिए दो दो तीन तीन घंटे सोशल मीडिया पे स्पेंड करना ज़रूरी नहीं है। आपके लिए वो दो घंटे जो आपने इंस्टाग्राम पे स्क्रॉल किए, उससे अच्छा तो आप दो घंटे के कोई क्वेश्चन सॉल्व कर लेते, आपका आईआईटी में जाने का रास्ता क्लियर हो जाता। आईआईटी में आप जाओ या ना जाओ, लेकिन अगर आपने इस प्रिपरेशन के दौरान आपने ये सीख लिया, आपने टाइम को मैनेज करना सीख लिया, आपने ये सीख लिया कि आप हार नहीं मानोगे। एक स्टूडेंट को पावरफुल क्यों बोला जाता है? क्योंकि वो अपने इस स्टूडेंट लाइफ में ये सीख जाता है कि मुझे हार नहीं माननी है। आज आप फिजिक्स के क्वेश्चन से लड़ रहे हो, आज आप मैथ्स के क्वेश्चन से लड़ रहे हो, कल जाके आप जीवन की परेशानियों से लड़ोगे और वहाँ आपकी ये आपकी बॉडी बायोलॉजिकली इस तरीके से ट्रेंड हो चुकी है कि आप उनसे जाके लड़ पाओगे, आप हार नहीं मानोगे, ठीक है। इसीलिए तो जो आई आई होते हैं वो कामयाब हो जाते हैं ज़्यादातर। क्यों होते हैं? इसीलिए होते हैं, यही कारण है। तो बस मेरी यही प्रार्थना है, अपने एक शिक्षक होने के नाते अपनी ड्यूटी पूरी करता रहूँ और आप लोग एक स्टूडेंट होने के नाते जीवन में आगे बढ़ते रहें। बस यही आपसे आ, यही बस मेरी आपके लिए प्रार्थना है ईश्वर से। चलिए फिर अगली वीडियो में मिलेंगे इसी तरीके के एक अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ओके, बाय बाय, जय shri Ram.